और ये देखिए यहाँ पर जो पंछी हैं किस तरह से हमारे आसपास घूम रहे हैं। और ये देखिए क्या क्या कर रहे हो बेटे आप,
अब मैं इनको खाना खिला रही हूँ।
फीड करवा रहे हो?
यस, देखो एक मिनट देखना कितनी तेजी से ये ले लेंगे
करवा। और ये देखिए ये देखिए ये देखिए हवा में ही वो लपक लेते हैं, हवा में ही लपक लेते हैं। और ज़बरदस्त ये देखिए एडवेंचर है। और पंछी किस तरह से उड़ते हुए आ रहे हैं, उड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ज़बरदस्त ये देखिए जो जो लोग खाने के लिए इन पंछियों को डाल रहे हैं, ये पंछी किस तरह से शायद पूरा दिन इंतज़ार करते हैं कि कोई आएगा और इन्हें फीड करवाएगा कुछ अच्छा।
भैया।
हम इन्हें पैटीज खिला रहे हैं इस समय, ये देखिए पैटीज खिला रहे हैं। और ये देखिए हवा में ही ले जाते हैं, हवा में ही ले जाते हैं, कैच कर लेते हैं उसे।
और अगर पानी में गिर जाए तो पानी के अंदर से जाके निकाल के लेके आते हैं।
दिखाओ जरा, दिखाओ थोड़ा थोड़ा।
आके देखो अच्छे से। माँ साइड होना,
और ये देखिए ये गुड़िया डाल रही है, वो देखिए हवा में ही ले गया, जबरदस्त है, उसके गुड़िया के पास है।
ये देखो अभी ये ये लो
और ये देखिए भैया देना कोल्ड ड्रिंक। और ये देखिए पंछी किस तरह से पूरा दिन इंतज़ार करते हैं अगले दिन होने का कि आ, कल कोई आएगा और फिर हमें फीड करवाएगा। और ये सब लोग इसलिए यहाँ पर घूम रहे हैं क्योंकि इन्हें सभी ने कुछ ना कुछ खाने को दिया है। और देखिए कुदरत का ये अद्भुत नज़ारा। महक, क्या कहना चाहोगे, ये अलग सा ही एक्सपीरियंस?
सर खाने इनको देने के लिए भी हमें दिया गया, हमें पैटीज दी गई थी, उन्हीं को तोड़ तोड़ के हमने खिलाया है।
अच्छा,
बहुत अच्छा लग रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि ये लोग सच में इंतज़ार ही करते हैं, ये हाँ सारा दिन इंतज़ार करते हैं कि कब ये बोट्स आएंगी, कब इनमें जो बैठे हुए लोग हैं वो हमें कुछ खाने को देंगे।
पूरा दिन
और ये इनकी कैचिंग पावर बड़ी स्ट्रॉन्ग है।
कैचिंग पावर बहुत स्ट्रांग है। ये तो देखा हम सबने कि कैसे आ, जब कोई भी इनको कुछ खाने के लिए फेंकता है तो ये हवा में ही उसे लपक लेते हैं। यानी कि स्पोर्ट्स में भी जो ये पंछी हैं वो काफ़ी तेज हैं। और ये देखिए हमें कोल्ड ड्रिंक्स यहाँ पर दी जा रही हैं, पैटीज दिए गए थे, फूड दिया जाएगा और जो लोग ड्रिंक करते हैं उन्हें बियर भी दी जाएगी।
पैटीज।
और ये देखिए उड़ते हुए पंछी ये बता रहे हैं कि सारा दिन हमारा इंतज़ार करते हैं, लोगों का इंतज़ार करते हैं कि जो लोग हैं वो आकर इन्हें कुछ ना कुछ फीड करवाएं। और सब लोग इस मोमेंट को यहाँ पर एंजॉय करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सब लोग ये देखिए, ये देखिए इनका एक गिलास से दिल नहीं भरा तो दो दो गिलास। अच्छा, तो देखिए ये एक अलग सा जो नज़ारा है, इसे मैं ज़रूर कैप्चर करना चाहता था और आपको दिखाना चाहता था कि समुद्र के अंदर किस तरह से जो ये स्वैन है, शायद मुझे देखने से लग रहा है कि शायद ये स्वैन है, और ज़बरदस्त नज़ारा, कैचिंग पावर बहुत ज़बरदस्त है इनकी, रास्ते से ही लपक लेते हैं। तो देखते रहिए, जुड़िए रहिए, दिखाएंगे आपको कि और आगे चलकर क्या कुछ एक्सपीरियंस हमारा रहता है और वो सारा गोवा टूर आपको दिखाएंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ और आगे चलकर आपको बताएंगे कि और क्या कुछ हमें देखने को मिलता है। और ये बोट के बिल्कुल पीछे से, Ship के पीछे से आपको दिखा रहे हैं कि दो इंजन बहुत तेज़ी के साथ जो Ship है उसे आगे बढ़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं और पंछी आप देख सकते हैं साथ साथ आ रहे हैं। और हमारा एक खाने का जो सामान है वो इस Ship के ऊपर पूरी तरह से लदा हुआ है। और ये भैया देखिए, ये हमें लेकर आए थे इस Ship में। और एक समुद्र देखिए कितनी तेज़ी के साथ आगे बढ़ता हुआ हमारा पूरा Ship, और एक्सपीरियंस यहाँ का बिल्कुल अलग। चारों तरफ पानी ही पानी, चारों तरफ पानी ही पानी है। और ये भैया कैप्टन है इस बोट के और ये इस बोट को चला रहे हैं। क्या नाम है आपका?
विठ्ठल सर, विठ्ठल।
कितने टाइम से चला रहे हो?
सर चार साल हुआ सर।
चार चार साल से चला रहे हैं और कैप्टन है ये इस Ship के। और कितनी देर में पहुंच जाएंगे आइसलैंड पे?
सर फोर्टी फाइव मिनट पूछा सर, फोर्टी फाइव मिनट।
पैंतालीस मिनट में पहुंच जाएंगे वहां पर। और तेज़ी के साथ ये जो Ship है वो आगे की ओर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। फिलहाल जो स्नैक्स है, पार्टी है, वो यहाँ पर चल रही है। पहले हमें मिले थे पहले मिले थे हमारे को
हाँ जी, खाने को इन्होंने पैटीज दी है, कोल्ड ड्रिंक हमने पी है बहुत, और कोल्ड ड्रिंक भी ये है कि जिसकी जो चॉइस है वो उसको मिला है।
क्या खाने को क्या दिया? हम्म जितना चाहा उतना मिला है।
माउंटेन ड्यू मैंने पी है क्योंकि डर के आगे, हाँ उतना मिला है। मैंने माउंटेन ड्यू पी है क्योंकि डर के आगे जीता है।
अच्छा,
और आगे लहरें भी सर बढ़ रही हैं, मुझे थोड़ा डर लग रहा है, लेकिन माउंटेन ड्यू के बाद थोड़ा सा स्टेबल भी फील कर रहा हूँ मैं।
आप जानते हैं कितना गहरा पानी है इस समय यहाँ पे?
आ, इस टाइम सर ये आ, मुझे ये लग रहा है कि आधा किलोमीटर तो कम से कम गहरा होगा।
पाँच सौ मीटर के आसपास गहरा पानी। और देखिए लहरें देखिए किस तरह से पूरा समुद्र ऐसे हिल रहा है जैसे कोई चादर हिलती हुई दिखाई दे रही है। एक ये देखिए तेज़ी के साथ जो हमारा Ship है वो आगे की ओर बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और पानी की लहरें, पानी की जो चादर है वो किस तरह से दिखाई दे रही है, हिलता हुआ पानी, कमाल है, गजब है। और साक्षी, क्या एक्सपीरियंस है अभी तक?
सर अभी तक तो बहुत अच्छा है, बाकी अब डर लग रहा है जैसे उन्होंने एक्सप्लेन की सारी चीज़ें, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। पर ये है कि ये मोमेंट बाद में नहीं आना, तो करना तो है, चाहे कितना भी डर लगे, पर डर लग रहा है।
क्या करना है?
स्कूबा डाइविंग करनी है, पर करनी तो ज़रूर है स्कूबा डाइविंग।
स्कूबा डाइविंग ज़रूर करनी है। हाँ जी मनोज जी, क्या एक्सपीरियंस है?
एक्सपीरियंस सर बहुत ज़बरदस्त है, अमेजिंग है। और हमारे सफ़र की शुरुआत बहुत ज़बरदस्त तरीके से हुई है। प्यारे प्यारे यहाँ पे देखो पक्षी आए हैं और हमको खाना मिला था, वो हमने सबसे पहले इनको खिलाया और कोल्ड ड्रिंक हमने पी ली <laughs> क्योंकि ये कोल्ड ड्रिंक
पंछी पंछी भी मुझे लगता है सारा दिन इंतज़ार करते हैं कि कोई आएगा और हमें कुछ देगा।
बिल्कुल सर बिल्कुल, इनको इनको सबसे पहले देना होता है सर, अपने से पहले इनको दो, क्योंकि।
और ये भैया देखिए, ये भैया हमारी सेवा कर रहे हैं यहाँ पर। भैया क्या नाम है आपका, कितने टाइम से कर रहे हो, तो कहाँ के रहने वाले हो?
मेरा नाम वीर बहादुर सिंह। आ, हो गया दो महीना। मैं यूपी का रहने वाला हूँ, बलिया।
यूपी के। यूपी में कहाँ से? तो चुनाव है यूपी में, वोट नहीं डालने जाओगे?
वोट डालने के लिए अभी जाएगा।
अच्छा अच्छा, वैसे घर पे बात हुई, जोर किसका चल रहा है?
नहीं, घर पे बात होती बात होती है।
नहीं बात हुई? किसका, कौन लग रहा है आएगा दोबारा?
अभी मैं इधर रहते हुए किसको बता सकता नहीं।
नहीं पता। तो यूपी के भैया हैं ये, और गिलास दे दो। ये देखिए, पहले ये खिलाते पिलाते हैं और उसके बाद सेवा करते हैं। और तेज़ी के साथ जो Ship है हमारा आगे बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और समुद्र की संयम, समुद्र ऐसे लग रहा है जैसे चादर हिल रही है।
हाँ सर, मैं सोच रहा था सर मेरे पास कब आएंगे मेरे व्यूज़ लेने, और सर आखिरकार आ ही गए। सर मज़ा बहुत आ रहा है और मुझे लग रहा है खाना स्पेशली इनके लिए दिया जाता है क्योंकि मैं तो खा ही नहीं पा रहा था तो, लेकिन बहुत मज़ा लग रहा है। और ऐसे ऐसे वेव्स आ रही हैं तो अपने आप को ऐसा लग रहा है, और मेरे को लग रहा है रात को हम रूम पर जाएंगे ना तो हमें सोते हुए भी ऐसा लगा कि हम ऐसे ऐसे हो रहे हैं। बहुत मज़ा आ रहा है।
बिल्कुल ऐसा ही लगता है। जो लोग समुद्र में रहते हैं वो एक्सपीरियंस शेयर करते हैं अपना कि ऐसा ही लगता है। तो इस वीडियो को देख रहे हैं, बहुत अच्छा शानदार नज़ारा आगे की ओर बढ़ता हुआ जो Ship है वो फिलहाल हमारा दिखाई दे रहा है। तो आप सभी से अपील, इस वीडियो को देखें भी, इसे शेयर भी करें। आप देख रहे हैं I B N twenty four, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL, Goa से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।